Hey what's up guys, host Rohit Patil, I'm back with a new video. आज यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सारे चारों के चारों ipo जैसे हमने कल किया था, इनके Grey Market Premium के बारे में बात करेंगे और अंदाज़ा लगाएंगे कि कितना यहाँ पर हमें लिस्टिंग गेन्स मिल सकता है और कौन सा सबसे अच्छा है अप्लाई करने के लिए। ओके, एनीवेज कल हमने एक ओपिनियन दे दिया था मैंने यहाँ पर, लेकिन आज भी हम यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले विंडलास के बारे में हम देखेंगे। विंडलास हम देख सकते हैं यहाँ पर सेकेंड डे में क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन आज अभी तक ठीक से आए नहीं है। एनीवेज थर्ड डे पे मोस्ट ऑफली आ जाता है। नॉन इंस्टीट्यूशंस का ओवर सब्सक्रिप्शन हो चुका है, रिटेल का 13.31 टाइम्स हो चुका है, टोटल 6.94 टाइम्स हो चुका है। एंड इसका Grey Market Premium देखें तो 130 रुपीज चल रहा है। ipo की प्राइस अगर हम देखें उससे Grey Market Premium अगर हम एनालाइज करें तो यहाँ पर ज़्यादा भी हमें प्रॉफिट देखने को नहीं मिल रहा है। ओके, नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे Krsnaa Diagnostics के बारे में यहाँ पर। ओके, Krsnaa Diagnostics, ओके, यहाँ पर हम देख सकते हैं qualified institution four zero point five zero, okay fair enough, non institution four point seven zero times, बहुत अच्छा। एंड रिटेल का 21.53 टाइम्स हो चुका है, टोटल 5.31 टाइम्स यहाँ पर हो चुका है। Grey Market Premium की बात करें तो 400 रुपीस Grey Market Premium, premium चल रहा है। वेराइज अगर हम यहाँ पर इसका ipo का प्राइस देखें तो ऑन अराउंड अच्छा खासा निकल के आता है। कल से थोड़ा गिरा है इसका grey market premium, also retail का काफी ज्यादा हो चुका है, तो यहाँ पर अलॉटमेंट की दिक्कत हमें देखने को मिल सकती है। तो अब अगर आप अलॉटमेंट यहाँ पर आ, आ, थोड़ा कंफ्यूज हो कि अलॉटमेंट नहीं मिलता, अलॉटमेंट नहीं मिलता, तो यहाँ पर चांसेस कम है as compare to Windlas. Okay, next हम यहाँ पर बात करेंगे DEVYANI INTERNATIONAL के बारे में। काफी ज्यादा ipo जो कल मैंने नंबर 1 पे डाला था इसे। ओके, यहाँ पर हम देखते थे क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन 1.32 सबसे ज्यादा अच्छा खासा हुआ है, non institution 6.37, retail 22.88, total 6.60 times हो चुका है। सबसे ज्यादा ये सब्सक्राइब हुआ है एज कंपेयर टू बाकी के। ओके, अगर इसका Grey Market Premium की अगर हम यहाँ पर बात करें तो 65 रुपीज इसका Grey Market Premium चालू है। एंड ipo प्राइस के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो यहाँ पर बहुत ही बढ़िया Grey Market Premium निकल के आता है। यहाँ पर हमें ऑन अराउंड अगर हम जब ये लिस्ट होगा ऑन अराउंड मेरा अंदाजा है कि अराउंड ये 7000, 8000, 9000 तक हमें प्रॉफिट देखने को मिल सकता है पर lot in Devyani International, लेकिन यहाँ पर भी अलॉटमेंट की दिक्कत रहेगी क्योंकि ऑब्वियसली रिटेल बहुत ज़्यादा हुआ है। Last and probably the least also, यहाँ पर हम एक्सारो टाइल्स के बारे में बात करेंगे। Exxaro Tiles qualified institution 1.64 times, non institution 0.93 times, retail 21.01 times, total 10.26 times यहाँ पर हो चुका है एक्सारो टाइल्स। ट्वेंटी रुपीज़ इसकी ग्रे मार्केट प्रीमियम चालू है। एंड अगर हम इसका ipo प्राइस देखें तो बहुत ही ज़्यादा इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम कम है। तो अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको अलॉटमेंट भी चाहिए एंड आपको यहाँ पर प्रॉफिट भी चाहिए तो विंडलास यहाँ पर ऐसा है कि यहाँ पर अलॉटमेंट का चांसेस ज़्यादा है, लेकिन लिस्टिंग है ज़्यादा भी नहीं है, लेकिन ठीक ठाक है, अच्छे खासे मिल जाएंगे, लेकिन अलॉटमेंट के चांसेस यहाँ पर बहुत ज़्यादा हो जाता है। और आप यहाँ पर बाकी सारे जो है वो काइंड ऑफ इक्वल ही है। तो DEVYANI INTERNATIONAL यहाँ पर सेकंड रहेगा, which will be the one I would be choosing. Okay, कल भी हमने यहाँ पर देवयानी को ही चूज़ किया था, आज भी मैं यहाँ पर देवयानी को ही चूज करूंगा। ओके सॉरी, तो this will be the number one which I recommend to buy right now. Okay, उसके बाद अगर हम देखेंगे तो कहीं जाके Krsnaa Diagnostics आता है, तो Krsnaa Diagnostics will be the second one, number two यहाँ पर Krsnaa Diagnostics यहाँ पर मेरा होगा। ओके, तो ये एंड थर्ड ऑब्वियसली विंडलास। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। होप शॉर्ट एंड सिंपल आपको समझ में आ चुका होगा। It's a host with person in my next one.